हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। एक साथ चौदह सरकारी स्कूलों से शिक्षक भर्ती का नया एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है। सबसे अच्छी बात क्या है कि इसमें जो सब्जेक्ट मेंशन किए गए हैं पोस्ट वाइज PRT, TGT, PGT के लिए, तो उसमें जो है सब्जेक्ट वाइज बताया गया है कि इसमें केवल हिंदी मीडियम पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं और इसमें जो है केवल इंग्लिश मीडियम पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। एक शर्त जो है ये भी रखी गई है कि जहाँ पर इंग्लिश मीडियम कैंडिडेट जो है आवेदन कर सकते हैं, अगर वहाँ पर कैंडिडेट नहीं आते हैं, मोस्टली टीजीटी की पोस्ट के लिए केवल अंग्रेजी माध्यम से पढ़े हुए कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे, तो उसमें अगर इंग्लिश मीडियम पास कैंडिडेट नहीं मिलते हैं तो ऐसे में हिंदी मीडियम पास कैंडिडेट को वहाँ पर ले लिया जाएगा। PGT, TGT, PRT में वैकेंसी है, प्रधानाध्यापक की भी वैकेंसी है, सभी विषयों की भर्ती यहाँ पर है। तो यहाँ जो है डीएड, डीएलएड, बीएड वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं, चौदह स्कूलों में अलग अलग सब्जेक्ट, अलग अलग पोस्ट वाइज वैकेंसी है, सैलरी भी जो है अलग अलग मेंशन की गई है। सबसे पहले जो है यहाँ पर बता देते हैं कि शिक्षक शिक्षक यानी कि टीजीटी की जो पोस्ट है उसमें सैलरी thirty five thousand four hundred रखी गई है। और इसमें ये वाली शर्त मुझे सबसे पहले आप लोगों को दिखानी थी कि संपूर्ण शिक्षा जो है टीजीटी की पोस्ट के लिए अंग्रेजी माध्यम से अर्हताधारी अभ्यर्थी ही आवेदन हेतु पात्र होंगे। अगर नहीं है, अभ्यर्थी मिलते ही नहीं है अगर इंग्लिश मीडियम पास कैंडिडेट, तो ऐसी कंडीशन में ये क्या करेंगे, अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं होने पर शिक्षा के माध्यम में नियमानुसार शिथिलीकरण किया जाएगा, यानी कि हिंदी मीडियम पास कैंडिडेट को ले लिया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर टीजीटी की पोस्ट के लिए एक तो ये शर्त जो कि मैंने आपको पहले बता दी है, और यहाँ पर बीएड वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे, 50% मार्क्स में, मार्क्स के साथ में ग्रेजुएशन और बीएड होना चाहिए, और यहाँ पर आपका टेट पेपर टू क्वालिफाई होना चाहिए। प्रधानाध्यापक जो प्राइमरी सेक्शन में रहेंगे तो इसमें 50% अंकों के साथ में ट्वेल्थ, डीएड या डीएलएड हो और यहाँ पर टेट पेपर वन आपका क्वालिफाई होना चाहिए। इसमें अनुभव मांग रहे हैं। PRT, TGT, PGT में अनुभव नहीं मांग रहे हैं, लेकिन प्रधानाध्यापक प्राइमरी के लिए हो चाहे सेकेंडरी के लिए हो, पाँच साल का अनुभव होना ज़रूरी है। माध्यमिक शाला के लिए सैलरी जो है thirty eight thousand one hundred है और प्राथमिक शाला के लिए सैलरी जो है thirty five thousand four hundred है। इसमें इन्होंने क्या कहा है कि फिफ्टी परसेंट अंकों के साथ में ग्रेजुएशन हो प्लस बीएड हो और टेट पेपर टू आपका क्वालिफाई होना चाहिए, पाँच साल का अनुभव इसमें होना चाहिए। व्याख्याता यानी PGT की जो वैकेंसी है तो फिफ्टी परसेंट अंकों के साथ में आपके पास जो है पोस्ट ग्रेजुएट आप हो सब्जेक्ट में, जिस सब्जेक्ट के लिए, जो सब्जेक्ट की वैकेंसी है जिसमें आप अप्लाई करेंगे, साथ में बीएड क्वालिफाई होना ज़रूरी है। बस इसमें इतना ही मांगा गया है, पोस्ट ग्रेजुएट प्लस बीएड, और पोस्ट ग्रेजुएशन में आपके फिफ्टी परसेंट या इससे अधिक मार्क्स होने चाहिए। ठीक है, अब देख लेते हैं कि पूरे जो है चौदह स्कूलों से वैकेंसी है। सबसे पहले जो है यहाँ पर लास्ट में जो स्कूल है जो कि कोडे कुर्से में है, स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम विद्यालय है, लेकिन इसमें हिंदी मीडियम पास कैंडिडेट व्याख्याता PGT के लिए हिंदी सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करेंगे जो हिंदी मीडियम से ही पढ़े हुए हैं। बाकी जो है इसमें व्याख्याता रसायन, कॉमर्स, गणित, सामाजिक विज्ञान, भौतिकी के जो टीचर्स हैं वो इंग्लिश मीडियम से पढ़े हुए होने चाहिए। कंडीशन मैंने आपको बता दी, अगर इंग्लिश मीडियम पास कैंडिडेट इन सब्जेक्ट में नहीं मिलते हैं तो ऐसे में हिंदी मीडियम पास कैंडिडेट जो है उनको ले लिया जाएगा। तो सब्जेक्ट है तो आप बिल्कुल आवेदन करेंगे। यहाँ पर शिक्षक का बता दिया कि जो TGT की पोस्ट है उसको बोला गया है केवल शिक्षक, ठीक है। इसमें इंग्लिश की वैकेंसी है, विज्ञान की है, सामाजिक विज्ञान की है, व्यायाम शिक्षक की वैकेंसी है, सहायक शिक्षक यानी कि PRT, PRT की, ठीक है। इसमें भी इंग्लिश मीडियम पास कैंडिडेट। यहाँ पर जिन स्कूलों में जैसे कि कोडे कोर्स में वैकेंसी है तो इसमें बता दिया है इंग्लिश मीडियम पास कैंडिडेट जो हैं किन किन सब्जेक्ट में आवेदन कर सकते हैं। प्रयोगशाला सहायक की वैकेंसी है अंग्रेजी की। और बाकी मैंने व्यायाम शिक्षक का नहीं बताया कि सैलरी जो है इसमें thirty five thousand four hundred है, फिफ्टी परसेंट अंकों के साथ में फिजिकल एजुकेशन में ग्रेजुएशन हो, बस इतना ही मांगा गया है। कंडीशन यहाँ भी यही रखी गई है कि इंग्लिश मीडियम पास कैंडिडेट ही जो है व्यायाम शिक्षक के लिए आवेदन करेंगे। अगर नहीं होते हैं तो ऐसे में जो है यहाँ पर हिंदी मीडियम पास कैंडिडेट को ले लिया जाएगा। PRT की जो सैलरी है वो twenty five thousand three hundred per month है। इसमें D Ed D El Ed वाले आवेदन करेंगे ट्वेल्थ के साथ में, और टेट पेपर वन क्वालिफाई होना चाहिए। सहायक शिक्षक साइंस की जो वैकेंसी है तो इसमें सैलरी twenty five thousand three hundred है। इसमें भी जो है फिफ्टी परसेंट अंकों के साथ में ट्वेल्थ साइंस मैथ्स से आपकी हो, डी एड डी एल एड आपने परीक्षा उत्तीर्ण की हो। प्रयोगशाला सहायक के लिए सैलरी इतनी ही है और इसमें जीव विज्ञान समूह के साथ आपने जो है ट्वेल्थ पास की हो, फिफ्टी परसेंट या इससे अधिक अंक होने चाहिए, डी एड या डी एल एड आपने किया हो। लाइब्रेरी ग्रंथपाल की जो वैकेंसी है तो इसमें सैलरी थोड़ी कम है, twenty two thousand four hundred है और इसके अंतर्गत जो है इंग्लिश मीडियम पास कैंडिडेट आवेदन करेंगे। अगर उपलब्ध नहीं होते हैं तो माध्यम में बदलाव किया जाएगा। सहायक ग्रेड थर्ड की जो वैकेंसी है तो इसमें नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड सैलरी है और इसमें हायर सेकेंडरी यानी ट्वेल्थ पास की हो, कंप्यूटर में एक साल का डिप्लोमा होना चाहिए, टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए एट थाउजेंड प्रति घंटे की, और इसमें भी जो है इंग्लिश मीडियम पास कैंडिडेट आवेदन करेंगे, ठीक है। सहायक ग्रेड सेकंड में सैलरी twenty five thousand three hundred है, इसमें स्नातक मांगा गया है, कंप्यूटर में एक साल का डिप्लोमा, टाइपिंग स्पीड इतनी होनी चाहिए और इसमें केवल इंग्लिश मीडियम पास कैंडिडेट आवेदन करेंगे। भर्ती की वैकेंसी है तो आठवीं पास पंद्रह हज़ार छः सौ इसमें सैलरी रखी गई है। अब जो है अलग-अलग जो स्कूल है तो सब्जेक्ट भी अलग-अलग हैं, ठीक है। फोर्टी नंबर पर जो स्कूल है कोडे कोर्स में जो स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम विद्यालय, तो इसमें केवल व्याख्याता हिंदी सब्जेक्ट के लिए हिंदी मीडियम पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद थर्टीन नंबर पर जो स्कूल शासकीय स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम उत्कृष्ट विद्यालय हलवा इसमें है, तो इसमें इसमें तो जितने भी पोस्ट हैं सभी में इंग्लिश मीडियम पास कैंडिडेट आवेदन करेंगे। इसके अंतर्गत भी जो है केवल इंग्लिश मीडियम पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। आमाबेड़ा में तो मैं आपको लोगों को बता दूंगी कि जहां पर हिंदी मीडियम के लिए जो है वैकेंसी है, कोयली बेड़ा में भी माध्यम जो है वो अंग्रेजी होना चाहिए, चाहे व्याख्याता शिक्षक या सहायक शिक्षक के लिए आप आवेदन करेंगे। ठीक है, कौरर में वैकेंसी है। यहाँ पर व्याख्याता जो हिंदी सब्जेक्ट है, आ, ये वैकेंसी जो कि सरोना की है, इसमें हिंदी मीडियम पास कैंडिडेट आवेदन करेंगे। दूसरी कंडीशन आपको बता ही दी है कि इंग्लिश मीडियम पास कैंडिडेट यदि नहीं मिलते हैं तो हिंदी मीडियम पास कैंडिडेट को मौका दिया जाएगा। ठीक है, सेवन नंबर पर जो स्कूल है नरहरपुर कांकेर में है, इसमें तो इंग्लिश मीडियम वाले ही आवेदन करेंगे। तो ये पूरी पीडीएफ फाइल, इसका लिंक आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप आराम से जो है देख सकते हैं। काफ़ी लंबी जो है पीडीएफ फाइल है। इसमें व्याख्याता PGT मैथ्स की वैकेंसी है, तो उसमें केवल और केवल हिंदी मीडियम पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, जो कि चारामा में स्कूल है। यहाँ पर भी मैथ्स हिंदी मीडियम वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे, भानु प्रतापपुर में है जो। ठीक है, उसके बाद जो है व्याख्याता भौतिकी के लिए हिंदी मीडियम पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, कांकेर में जो स्कूल है। अब देखिए वैकेंसी जो है कहाँ से जारी की गई है, तो ये वैकेंसी जो है उत्कृष्ट विद्यालय प्रबंधन संचालन समिति जिला उत्तर बस्तर कांकेर छत्तीसगढ़ से है। छत्तीसगढ़ राज्य से ये वैकेंसी है। उनतीस दस दो हज़ार चौबीस को वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। चौदह सेजेस विद्यालय सजे शांतागढ़, आमा बेड़ा, भानु प्रतापपुर, कौरर, चारामा, हलवा, दुर्ग कोदल, कोडेकुर से हरनगढ़, बांदे, कोयली बेड़ा, नरहरपुर, सरोना, नरहरदेव। ठीक है, वो हम देख चुके हैं। आवेदन आप लोग ऑनलाइन ही करेंगे, गूगल फॉर्म दिया हुआ है, ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है। अभी आप लोगों को बता दिया जाएगा आपको जो है गूगल लिंक कहाँ से मिलेगा। चौदह नवंबर जो है लास्ट डेट है ऑनलाइन आवेदन करने की। बाकी जो इंस्ट्रक्शंस जो हैं और भी देख लेते हैं। जब भी आप फॉर्म अप्लाई करते हैं कहीं के लिए भी तो पूरा जो है आपको पढ़ना चाहिए। ये ट्वेल्व पेजेस की पीडीएफ फाइल है, जो भी आवेदन करेंगे। इम्पॉर्टेंट जो होगा फॉर्म भरने से पहले जो जानकारी होनी चाहिए वो आप लोगों को वीडियो के माध्यम से दी ही जाएगी। तो ये सबसे नंबर वन पर जो निर्देश और शर्तों में बताया गया है कि अंग्रेजी माध्यम के पदों के लिए आवेदकों की संपूर्ण शिक्षा मान्यता प्राप्त बोर्ड या विश्वविद्यालय से अंग्रेजी माध्यम से पूर्ण किया जाना अनिवार्य हो गया। अगर पदों की पूर्ति नहीं होने पर क्रमशः प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक के माध्यम का शिथिलीकरण किया जाएगा। यानी PRT में और TGT में ये चेंजमेंट कर देंगे अगर इंग्लिश मीडियम पास कैंडिडेट नहीं मिलते हैं।
उक्त पद जो है वो पूर्णतः अस्थायी है, तो ये संविदा के आधार पर ये वैकेंसी जारी की गई है। थर्ड नंबर जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट लाइन है कि छत्तीसगढ़ राज्य के मूल निवासी ही आवेदन के लिए पात्र होंगे। अब इतना जो है इन्होंने करने के बाद ये लाइन इन्होंने दे दी है, इसका मतलब ये है कि केवल और केवल छत्तीसगढ़ राज्य के मूल निवास प्रमाण पत्र लगाना होगा, तो ऐसे में केवल छत्तीसगढ़ राज्य के कैंडिडेट ही जो है इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो ये थोड़ा सा जो है गलत बात हो जाती है कि वैकेंसी आप जो है इन चौदह सरकारी स्कूलों में निकाल रहे हैं, बाकी राज्यों के कैंडिडेट को भी मौका देना चाहिए था। शिक्षक वर्गीय पदों के लिए बीएड जो किसी भी नाम से जाने जाते हों, शासन द्वारा परिभाषित अनुमान मान्य होंगे। आयु सीमा इसमें क्या कही गई है, तो न्यूनतम 21 और अधिकतम जो है 35 वर्ष होनी चाहिए, जो कि छत्तीसगढ़ राज्य के स्थानीय निवासियों की यानी जनरल कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनकी तो 35 ईयर ही है, और जो एस सी एस टी पिछड़ा वर्ग है और महिला वर्ग है तो इनको पाँच वर्ष की जो है छूट दी जाएगी। विज्ञापन के पदों की संख्या घटाई बढ़ाई जा सकती है। कैसे चयन होगा वो आप देखिए यहाँ पर। उक्त जारी द्वितीय श्रेणी के पदों के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के प्राप्तांकों का 80 परसेंट और साक्षात्कार के प्राप्तांकों के 20 परसेंट अंकों के योग के आधार पर अंतिम चयन मेरिट सूची तैयार की जाएगी। यानी कि यहाँ पर एग्ज़ाम नहीं होगा, आपके जो प्राप्तांक हैं, जो भी शैक्षणिक योग्यता आपकी रही है तो उसके प्राप्तांक और आपकी इंटरव्यू, इसके आधार पर जो है अंतिम चयन मेरिट सूची तैयार की जाएगी। साथ ही सहायक ग्रेड सेकंड एवं थर्ड के पदों पर योग्यता के 80 परसेंट एवं कौशल परीक्षा के 20 परसेंट अंकों के आधार पर, तो वही बात है, ठीक है। तो बस ये पूरा मैंने आप लोगों को बता दिया है। अब चलिए देख लेते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर गूगल लिंक कहाँ पर मिलेगा। जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पर आप आएंगे, यहाँ नोटिस पर क्लिक करना है, रिक्रूटमेंट सेक्शन मिलेगा आपको, बस इस पर क्लिक कर लेंगे। सबसे जो ऊपर आप लोगों को advertisement for recruitment in Swami Atmanand excellent English medium school, यहाँ पर गूगल फॉर्म लिंक दिया हुआ है, ऑनलाइन एप्लीकेशन आप कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जो आप आवेदन करें, चौदह नवंबर लास्ट डेट है। नोटिफिकेशन चेक करने के लिए यहाँ फाइल में व्यू पर क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं यहाँ पर अगर आप क्लिक करते हैं तो, ठीक है। बाकी और भी राज्य की वैकेंसी आएगी जहाँ पर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, वो भी आप लोगों को बताई जाएगी। जैसे जैसे सूचना मिलती जाती है आप लोगों के लिए वीडियो बना दिया जाता है। तो लगातार जो है देखते रहें, आपके सब्जेक्ट की वैकेंसी आपके राज्य की बिल्कुल आएगी, और जहाँ दूसरे राज्य में भी वैकेंसी आती है जहाँ आप अप्लाई कर सकते हैं तो बिल्कुल वहाँ के लिए भी आप आवेदन करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.